अस्सलाम वालेकुम YouTube family, welcome back to my channel real beauty secret. Friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ अनबॉक्सिंग करने जा रही हूँ Bba Beautyfy by Amina का कुछ कॉस्मेटिक मैंने ऑर्डर किया था, तो उसकी जो अनबॉक्सिंग है वो आपके सामने करने जा रहे हैं। देखते हैं कि हमने क्या प्रोडक्ट्स मंगवाए, कैसे निकले और आपके साथ कंप्लीट इसका review हम शेयर करने जा रहे हैं। वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसके काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स मैंने पहले भी मंगवाए थे जिसकी वीडियो भी मैंने आपके साथ शेयर की थी। तो आज भी ये मैंने काफ़ी सारे इसके पैलेट भी और कुछ प्रोडक्ट्स मंगवाए हैं। तो आइए देखते हैं कि सब कुछ कैसा है। आ, मैं जो प्राइमर है वो Beautyfy by Amina का काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ और वो बहुत अच्छा रहता है, स्पेशली जिनके ओपन पोर्स हैं उनके लिए जो Beautyfy by Amina का प्राइमर है बहुत बहुत बेस्ट है। उसके अलावा ऑयली स्किन के लिए भी इनका प्राइमर बहुत बेस्ट है। तो अभी ये जो चंद चीज़ें मैंने मंगवाई हैं ये मैंने फ़र्स्ट टाइम ऑर्डर की हैं। जो भी है इसको मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ और आपको ज़रूर बताऊँगी कि ये कैसा है, ताकि आप भी ऑर्डर करना चाहें तो ज़रूर मंगवाइएगा। इसका लिप ग्लॉस मैंने एक ही मंगवाया है ताकि मैं चेक कर सकूँ कि इसका जो टेक्सचर है वो कैसा है। तो कलर शेड तो इसका बहुत अच्छा है, बाकी थोड़ा सा थिक है। बाकी जो आम ग्लोस हम लोग मैट यूज़ करते हैं उनके निस्बत थोड़ा सा थिक है, बट एप्लीकेशन अच्छी है, बहुत अच्छी है। ये ड्राई लिप्स के लिए या जो लाइन वाले लिप्स हैं उनके लिए अच्छा नहीं, लेकिन ओवरऑल बहुत अच्छा है। तो उसके अलावा ये मस्कारा है, आइए ये भी ओपन करके देखते हैं कि ये कैसा है। इसके ऊपर वाटर प्रूफ तो मेंशन नहीं है, बट ये I think so कि ये वाटर प्रूफ ही है। इसका ब्रश बहुत अच्छा है, जो लैश ब्रश है वो बहुत अच्छा है, तो ये भी अच्छा है, बहुत अच्छा है। आप ट्राई करना चाहें तो ज़रूर कीजिएगा। दो तीन टाइप के हैं, मैंने ये वाला ऑर्डर किया है, तो आप देख लीजिएगा। जो आपने ब्रश देखना होता है ज़्यादा कि आपके लैशेज़ के लिए कौन सा बेस्ट है। तो ये इसके लूज़ पाउडर हैं। लूज़ पाउडर का जो यूज़ होता है वो होता है सम टाइम तो जो हम लोग बेस बनाने से पहले भी इसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे बहुत ज़्यादा स्वेट होता है आपको या ऑयली स्किन है तो आप इसको हल्का सा फेस पे अप्लाई करें ब्रश के साथ, उसके बाद आप बेस बनाएं। लेकिन ये बहुत कम हमें ज़रूरत होती है, ज़्यादातर हमें जो है ये लूज़ पाउडर हम लोग बेस बनाने के बाद में यूज़ करते हैं। इससे ये होता है कि जो हमारी बेस है उसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है, कोई पोर्स ओपन हो तो वो फिल हो जाते हैं, बिल्कुल एक स्मूथ और एक फ़ाइन बेस इसके साथ बन जाती है। इसको हमें बिल्कुल लास्ट में लगाना होता है और इसके साथ ऑयल भी कंट्रोल हो जाता है। मैं इसको ज़रूर यूज़ करती हूँ। पहले मैं क्रेलॉन का यूज़ करती थी, ये मैंने फ़र्स्ट टाइम मंगवाया है तो मुझे अच्छा लग रहा है, लेकिन फिर भी मैं इसको अपनी किसी बेस वगैरह पे ट्राई करके भी आपको ज़रूर बताऊंगी कि ये कैसा रहा।
तो मैंने ये दो मंगवाए हैं और ये देखने में तो बहुत ज़्यादा वाइट है, लेकिन ये बेसिकली ट्रांसपेरेंट है। तो आप इसे किसी भी कलर शेड की बेस पे लगाएंगे तो ये उसके मुताबिक रहेगा, ये फेयर नहीं करेगा बिल्कुल, ये ट्रांसपेरेंट टाइप है। तो जनाब अभी जो मैंने आपको बताया था कि मैंने इनकी दो पैलेट भी मंगवाई हैं, अब मैं उसको खोलने लगी हूँ, वो भी आपको दिखाती हूँ कि कैसा है। और साथ साथ मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरी वीडियो पे पहली बार आए हैं तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा बेल आइकन के साथ, ताकि मैं दोबारा आप भी कोई वीडियोस शेयर करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। तो अभी जो मैंने पहला पैलेट ओपन किया किया है, इसमें ब्लश ऑन है और हाइलाइटर हैं। ये Beautyfy by Amina की फ्लोरेंस किट है और ये ग्लोइंग और ग्लैमरस लुक के लिए है, क्योंकि इसमें जो हाइलाइटर हैं वो बहुत ज़बरदस्त हैं। जैसा कि मैंने आपको ये बताया कि फ्लोरेंस किट है, आप ऑर्डर करना चाहें तो आप इसे कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें पीच, पिंक और ब्राउन टाइप शेड है। आ, हमेशा आप जब भी लें ब्लश ऑन हमेशा मैट होना चाहिए और जब आपको ऊपर ग्लो देना है या शाइन देना है वो आप हमेशा हाइलाइटर के साथ दिया करें। अक्सर लोग गलती करते हैं कि जो ब्लश ऑन है वही शाइन वाला ले लेते हैं, तो वो जो आपका फेस है वो अच्छे से कंटोर नहीं हो पाता या एक अच्छा लुक नहीं आ रहा होता। आप हमेशा मैट ब्लश ऑन और मैट ही आई शेडोज़ लिया करें। बाद में जो भी ग्लिटरी शिमरी आपको जो भी करना हो या ग्लोइंग करना हो तो आप उसे बाद में दूसरे शेड के साथ किया करें। तो आप जैसा कि देख रहे हैं कि ये तीनों जो ब्लश ऑन है वो मैट में है और साथ इसके हाइलाइटर है। अब आप किसी भी टाइप का ग्लो देना चाह रहे हैं या शाइन देना चाह रहे हैं तो आप इन तीनों हाइलाइटर के साथ दें। तो तीनों हाइलाइटर यूज़ होने वाले हैं और तीनों ब्लश ऑन भी, कोई कलर ऐसा नहीं है जो आपका यूज़ में ना आए। विंटर में भी और समर में भी बहुत बेस्ट है। ये पैलेट तो मुझे बहुत पसंद आया, आप भी ऑर्डर करना चाहें तो ज़रूर कीजिएगा। ये BBA की फ्लोरेंस पैलेट है। तो आइए अब जो हमारी नेक्स्ट पैलेट है उसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि वो कैसी है। वो नाइट क्वीन मैंने ऑर्डर की है, तो देखते हैं कि उसके शेड्स कैसे हैं। ये बेसिकली आपको नाम से पता लग रहा होगा नाइट क्वीन, इसमें थोड़े डार्क शेड्स हैं, डार्क हाइलाइटर हैं और डार्क, ये बेसिकली थोड़े से डार्क कॉम्प्लेक्शन के इस टाइप के जो शेड्स हैं वो आप कभी भी डे में यूज़ ना किया करें, क्योंकि थोड़े डीप शेड्स हैं तो आप या तो इन्हें नाइट में यूज़ करें तो या जब आप स्मोकी मेकअप करते हैं तो उसके साथ ये शेड ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो जो इनकी प्राइजेस हैं वो मैं आपके साथ शेयर नहीं करी क्योंकि थोड़े अप डाउन चलते रहते हैं। तो जब हम रेट शेयर कर देते हैं तो आप उसी रेट पे देख रहे होते हैं, जबकि इसके जो रेट्स हैं चेंज होते रहते हैं। तो वैसे तो Beautyfy by Amina पे सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा हर टाइम ही डिस्काउंट चल रहा होता है, लेकिन फिर भी अगर कुछ रेट अप एंड डाउन्स हों तो हमें होता है कि भाई आपके साथ शेयर ना करें। बाकी जो मैंने ये पैलेट है ये ट्वेंटी टू हंड्रेड में मंगवाई, इसी तरह से मस्कारा कोई थाउजेंड में था, एट हंड्रेड के करीब करीब ग्लोस था। इस तरह डिफरेंट प्राइजेस हैं। अच्छा, ये पैलेट मैंने खोली तो आप देख रहे हैं जैसा कि इसका एक हाइलाइटर है वो ब्रेक है, तो ऑनलाइन मंगवाया है। देखें अब इसकी कंप्लेन करेंगे ताकि ये इसको रिप्लेस किया जा सके। चलें ये बाद में देखते हैं कि इसका क्या करना है। तो अभी इसके जो शेड्स हैं वो आपको यूज़ करके दिखाती हूँ। तो ये दोनों इसके शुरू में जो है ये इसके ब्लश ऑन हैं, थोड़े डार्क हैं। कभी भी कोई आपके डार्क शेड्स आ जाएं आप इसे यूज़ नहीं कर सकते जैसे ब्लश ऑन के तौर पे, तो आप इसे एज आ आई शेडोज़ यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से इसके हाइलाइटर हैं, बहुत अच्छे हैं लेकिन थोड़े डार्क हैं, तो आप इसे आइज़ पे भी यूज़ कर सकते हैं। और दो साइड पे इसके जो कंटूर शेड हैं, एक डार्क है ये आपके फेस कंटूर के लिए, और जो सेकंड थोड़ा लाइट है वो आप नोज़ पे यूज़ करेंगे तो बहुत बेहतर रहेगा। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये मेरी वीडियो, अच्छी लगी या नहीं लगी ज़रूर बताइएगा। और ये जो कॉस्मेटिक है इसका जो हंड्रेड परसेंट review था, जो मुझे चीज़ें अच्छी लगी या नहीं लगी, जो भी कुछ था मैंने इसको आपके साथ शेयर किया। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अपना बहुत बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट इंशाल्लाह किसी अच्छे से वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।